दोस्तों, आज के इस वीडियो का ये पूरा कंप्लीट लुक है और इस hairstyle को कैसे बनाना है, आइए हम सीखते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। तो सबसे पहले हम सेक्शन निकालेंगे, ईयर टू ईयर पार्टिंग और साइड पार्टिंग निकाला है हमने। ईयर टू ईयर के पीछे हमारे जितने भी बाल थे सारे बालों को हमने यहाँ पे लेके पोनी बनाया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमने यहाँ पे टाइट पोनी साइड में बनाया है। तो इस तरीके से साइड में टाइट पोनी बना लेंगे रबर बैंड की हेल्प से। उसके बाद से हम यहाँ पे बॉय पिन से क्रॉस सेक्शन में राउंड करके लगाएंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ऐसे बॉय पिन लगाना है, अच्छे से हम यहाँ पे बॉय पिन लगा लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे डोनट स्टफिंग को सेट करेंगे। तो ये हमने इसके अंदर पोनी के अंदर डोनट स्टफिंग डाल दिया है और इसको जूड़ा पिन की हेल्प से अच्छे से पिन कर देंगे। तो अच्छे से पिन करना है, चारों तरफ से अच्छे से पिन कर लेना है। उसके बाद से फ्रंट पे आते हैं तो फ्रंट में हमने यहाँ पे सेक्शन निकाला है और इसको भी हम डिवाइड कर देंगे टू पार्ट में। उसके बाद से ये जो हमने सेक्शन लिया अच्छे से कोम करेंगे। कोम करने के बाद एक तरफ से हम इसको होल्ड करेंगे और दूसरी तरफ से हम यहाँ पे फिंगर टिप की हेल्प से हम यहाँ पे लाइंस बनाएंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। फिंगर टिप की हेल्प से लाइंस बनाएंगे और उसको थोड़ा थोड़ा पुल आउट करेंगे। तो ये हमने अच्छे से यहाँ पे लाइंस बना दिया है। उसके बाद हम स्प्रे करेंगे। जो मैं स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ ये शॉर्टकॉक कंपनी का टाफ्ट है स्प्रे फाइव नंबर होल्ड, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। स्प्रे करने के बाद लाइंस को दोबारा से रिक्रिएट किया है ताकि लाइंस के अंदर अच्छे से स्प्रे चले जाए। उसके बाद से सेक्शन को बॉय पिन से पिन कर दिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे ये सेक्शन लिया है और इसके अंदर भी हम ऐसे ही लाइंस बना लेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अच्छे से हम यहाँ पे लाइंस बनाएंगे और सेक्शन को हमने यहाँ पे क्रॉस में रखा है, यानी कि जो पहले वाला सेक्शन था उसके ऊपर हमने इस सेक्शन को रखा है और लाइंस बनाने के बाद इसको पिन कर देंगे बॉय पिन से। उसके बाद से साइड में हमने ये जो सेक्शन छोड़ा हुआ था इसको हम कोम करेंगे। एक तरफ से हमने सेक्शन को पकड़ा हुआ है, होल्ड किया हुआ है और उसके बाद से इसके अंदर भी हम लाइंस बनाएंगे। फिंगर टिप की हेल्प से हम लाइंस बना रहे हैं और जस्ट उसको पुल आउट भी कर रहे हैं ताकि ऊपर की तरफ उभरा हुआ दिखाई दे। और यहाँ पे हमने स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ किया है। स्प्रे करने के बाद दोस्तों रिक्रिएट करना है लाइंस को और जस्ट सेक्शन को पिन कर दिया है। उसके बाद से साइड का जो बचा हुआ सेक्शन था इसको भी हम अच्छे से कोम कर लेंगे। कोम करने के बाद सेक्शन को एक तरफ मैंने होल्ड किया है और उसके बाद से इसके अंदर भी सेम टू सेम ऐसे ही लाइंस बनाएंगे। बहुत ही सिंपल और बहुत ही ईजी hairstyle है दोस्तों, आप इसको कर सकते हैं। फिंगर टिप के इस्तेमाल से आप लाइंस बना लेंगे। उसके बाद से आप जब स्प्रे करेंगे, स्प्रे करने के बाद आप इसको रिक्रिएट करेंगे ताकि आपके लाइंस अच्छे से विजिबल हो, छोटे-छोटे जो बाल होते हैं वो अच्छे से सेट हो जाए, इसलिए आप अच्छे से रिक्रिएट कर लें। उसके बाद सेक्शन को हमने बॉय पिन से पिन कर दिया है। पीछे का जो सेक्शन बच गया एक्स्ट्रा उसको अच्छे से कोम करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे लाइंस बनाएंगे। हल्का सा ट्विस्ट किया है और इसके अंदर भी हम लाइंस बना रहे हैं सेक्शन को ट्विस्ट करने के बाद।
और यहाँ पे लाइंस बनाने के बाद जूड़ा पिन से सेक्शन को पिन करेंगे। अब आपको याद होगा कि ऊपर हमने बॉय पिन से पिन किया है, बट यहाँ पे हम जूड़ा पिन से पिन कर रहे हैं। जूड़ा पिन से इसलिए हम पिन कर रहे हैं नीचे क्योंकि हमारी डोनट स्टफिंग है, तो जूड़ा पिन अच्छे से चले जाएगा, बॉय पिन नहीं जाएगा, इसलिए हमने जूड़ा पिन का इस्तेमाल किया है। उसके बाद से जो बचा हुआ साइड का सेक्शन था उसको भी हमने सेम टू सेम ऐसे लाइंस बना दिया है और जूड़ा पिन से सेक्शन को पिन कर दिया है। स्प्रे करने के बाद हम रिक्रिएट कर रहे हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद से अब पोनी के जो बाल हैं इसके अंदर से हम सेक्शन लेंगे और अब हम डोनट स्टफिंग जो हमने लगाया है इसको कवर करेंगे सेम टू सेम इसी वेरिएशन के साथ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। हम यहाँ पे लाइंस बना रहे हैं, ऊपर की तरफ हमने सेक्शन को लिया है लाइंस बनाने के साथ, जैसे कि हमने सेक्शन लिया, ऊपर हमने टर्न किया सेक्शन को, लाइंस बनाएंगे, फिंगर टिप के इस्तेमाल से लाइंस बना रहे हैं और पुल आउट करना है बाहर की तरफ, जिससे कि लाइंस थोड़ा सा ज़्यादा डीप दिखाई दे। और इसको हमने जूड़ा पिन की हेल्प से अच्छे से पिन कर दिया है। स्प्रे वही स्ट्रॉन्ग वाला ही यूज़ करना है, यहाँ पे कोई नॉर्मल स्प्रे यूज़ नहीं करना है। अगर आपने कोई नॉर्मल हेयर स्प्रे यूज़ किया दोस्तों तो थोड़ी देर बाद में आपका जो लाइंस है वो थोड़ी देर बाद में दिखाई नहीं देगा, मर्ज हो जाएगा, पता ही नहीं चलेगा कि आपने कोई लाइंस भी बनाया था। इसलिए मैं आप सभी से यही कहूँगा कि आप स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ करें। और जो मैं स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, ये शॉर्टकॉक कंपनी का टाफ्ट हेयर स्प्रे है, फाइव नंबर होल्ड, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है दोस्तों। और दोस्तों हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। हमारा नंबर है double nine double one four one eight three four seven, इसी नंबर पे आप व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों हमारी दिल्ली, कोलकाता, बांग्लादेश में भी क्लासेस होती है। अगर आप दिल्ली से हैं, कोलकाता से हैं, बांग्लादेश से हैं, क्लासेस करना चाहते हैं तो इसी नंबर पे आप व्हाट्सअप करके क्लासेस की डिटेल भी ले सकते हैं। और इस वीडियो से भी रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है तो भी आप इसी नंबर पे व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों मैं सिखाने का तरीका आपको कैसा लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। तो जो पोनी के बाल थे दोस्तों उससे हमने पूरे डोनट स्टफिंग को पूरे अच्छे से कवर कर दिया है। अब हम साइड की तरफ आ रहे हैं तो साइड में भी हमने सेम टू सेम ऐसी लाइंस बनाया सेक्शन के साथ और इसको भी चूड़ा पिन की हेल्प से अच्छे से पिन कर लेंगे। तो डोनट स्टफिंग थोड़ा सा रह गया, इसको भी हम कवर कर लेते हैं। ये हमने सेक्शन लिया, अच्छे से कोम किया और इसके अंदर भी हम फिंगर टिप की हेल्प से लाइंस बना रहे हैं और जस्ट स्प्रे करेंगे। स्प्रे करने के बाद दोबारा से लाइंस को रिक्रिएट करेंगे ताकि स्प्रे अच्छे से लग जाए इसके अंदर और छोटे-छोटे जो बाल होते हैं वो भी इसके अंदर अच्छे से स्टिक हो जाए। तो ये हमने पिन कर दिया है। फिर ये जो बचा हुआ सेक्शन है इसके अंदर भी हम ऐसे ही करेंगे। अभी ये हम बीच में बना रहे हैं, ये हमने सेक्शन को लिया है, लाइन बनाया है और जूड़ा पिन से पिन करेंगे।
अब दोस्तों जूड़ा पिन से इसलिए पिन करना है क्योंकि यहाँ पे हमने नीचे डोनट स्टफिंग लगाया है। अगर आपने बॉय पिन लगा लगाया तो बॉय पिन अच्छे से स्टफिंग के अंदर जाएगा नहीं, तो आप इसलिए आप जूड़ा पिन का इस्तेमाल करें तो अच्छे से सेक्शन सेट हो जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं अच्छे से पिन हो जाएगा। फिर हमने एक और सेक्शन लिया है और इसको भी हम सेम टू सेम ऐसे ही करेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। लाइंस बनाया ऊपर की तरफ करने के बाद और इसको पिन कर दिया जूड़ा पिन की हेल्प से। एक और सेक्शन लिया हमने, अच्छे से कोम किया, कोम करने के बाद जस्ट इसके अंदर लाइंस बनाया और जस्ट इसको पिन कर दिया। तो ये हमारा ऑलमोस्ट हमारा जो भी आ, जो पीछे के बाल थे, जो पोनी के बाल थे, वो सारा हमने कवर कर दिया है यहाँ पे। उसके बाद साइड में आप आते हैं तो साइड में भी हमने सेक्शन निकाला है और इसके अंदर भी सेम टू सेम ऐसे ही लाइंस बनाएंगे और इसको भी जस्ट पिन करते जाएंगे। तो ये टोटल हमने जो hairstyle बनाया है दोस्तों, ये लाइंस के ऊपर बनाया है और लाइंस बनाना बहुत ही ईजी है दोस्तों। अगर आप क्रिम्पिंग कर लेते हैं दोस्तों तो काफ़ी ईजी हो जाता है। और क्रिम्पिंग करने के बाद दोस्तों आप कोम अच्छे से ज़रूर कर लें। अब आप देख रहे होंगे कि मैंने क्रिम्पिंग तो बालों के अंदर कर रखा है और क्रिम्पिंग करने के बाद जब भी मैं कोई सेक्शन ले रहा हूँ तो अच्छे से यहाँ पे कोम कर रहा हूँ। देखो ये हमने अच्छे से कोम किया ताकि हेयर जो है बिल्कुल फ्री हो जाए। फ्री होने से क्या होगा, जब मैं लाइंस क्रिएट करूँगा, जैसे ही मैं उसको क्रिएट करूँगा वैसे हमारी लाइंस बिल्कुल सीधी निकलेगी। ठीक है, अब उसको लाइंस को क्रिएट करने के बाद जस्ट उसको पुल आउट करना होता है, थोड़ा सा बाहर की तरफ निकालना होता है, इसलिए मैं ज़्यादा ज़्यादा ऊपर की तरफ निकालता हूँ कि लाइंस थोड़े से डीप हो जाए। उसके बाद सेम टू सेम वही स्प्रे करना है, स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे, जिससे कि आपकी जो लाइंस है अच्छे से फिक्स हो जाए। रिक्रिएट करना है और उसके बाद से जस्ट बॉय पिन से पिन। तो अभी हम साइड में ये पूरा ब्रेड टाइप का बनाएंगे। तो अभी आप देख रहे होंगे जो पीछे का सेक्शन है, अभी हमने पीछे सेक्शन लिया है साइड में, और इस साइड का जो सेक्शन है पीछे के साइड का हम आगे की तरफ लेके आएंगे और आगे का जो सेक्शन लेंगे इसको पीछे की तरफ लेके जाएंगे। तो ये हमने अच्छे से पिन कर दिया। अभी हमने आगे से सेक्शन लिया, अब इसको पीछे वाले सेक्शन की तरफ इसको ले जाके इसको पिन करेंगे, यानी कि हम यहाँ पे क्रिस क्रॉस सेक्शन में इसको पिन करते जाएंगे। अब जितने लंबे बाल होंगे ईजिली आप इसको बना पाएंगे। छोटे बालों के अंदर प्रॉब्लम होगी, आप छोटे बालों के अंदर ये hairstyle ना बनाएं। अगर लंबे बाल हैं तो आप ये hairstyle को ट्राई कर सकते हैं, बना सकते हैं। अब दोस्तों क्लाइंट के ऊपर अगर आप अगर आप हेयर स्टाइलिंग बनाने जा रहे हैं वीडियो देख के, यही वीडियो नहीं कोई भी वीडियो अगर आप देख के क्लाइंट के ऊपर डायरेक्ट बनाने जा रहे हैं तो मैं आप सभी से रिकमेंड यही करूँगा कि सबसे पहले आप क्या करें कि एक बार आप प्रैक्टिस ज़रूर कर लें। प्रैक्टिस करने से ये होगा कि अगर कोई प्रॉब्लम हो रही होगी तो आप उसको पहले सुधार कर लेंगे, जिससे कि क्लाइंट के ऊपर बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो कोई भी हेयर स्टाइलिंग आप देखते हैं तो डायरेक्ट क्लाइंट के ऊपर ना बनाएं, पहले उसकी प्रैक्टिस करें, उसके बाद ही आप क्लाइंट के ऊपर बनाएं। और दोस्तों हमारे सिखाने का तरीका कैसे लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिएगा।
और जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्टेप बाय स्टेप हमारा जो सिखाने का तरीका होता है, अच्छे से अच्छे तरीके से हम चाहते हैं कि आप अच्छे से सीखें, तो यही हमारा मोटिव रहता है। तो मैं यही कहूँगा प्लीज़ आप लोग वीडियो को अच्छे से देखें, पूरा उसको शुरू से लेकर एंड तक देखें, तभी तो आपको हेयर स्टाइलिंग बनाना आएगा। और अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो भी मैंने आपको व्हाट्सअप नंबर दे रखा है, इसी नंबर पे आप व्हाट्सअप करके हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड पूछ सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्टेप बाय स्टेप हमने इसको जीरो से लेके पूरा एंड तक इस hairstyle को बताया है स्टेप बाय स्टेप। आप ऐसे ही इसको देख के प्रैक्टिस कर सकते हो। प्रैक्टिस करने में कोई प्रॉब्लम होती है आप बेहिचक मेरे को व्हाट्सअप भी करके पूछ सकते हैं। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं जो भी हम सेक्शन लेते हैं सबसे पहले हमें कोम ही करना होता है। कोम करने से हेयर बिल्कुल फ्री हो जाते हैं, जिससे कि आप इजीली लाइंस बना सकते हैं। तो ये हमारा ऑलमोस्ट जो hairstyle है पूरा कंप्लीट हो गया है दोस्तों। और आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। और इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबाइएगा। Thank you.